आज हम लोग transformer चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे। electrician theory में जो transformer चैप्टर होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर होता है। इससे सभी एग्जाम में बहुत सारा क्वेश्चन आता है, तो इसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखिए transformer क्या होता है। transformer एक ऐसा स्थिर उपकरण होता है। transformer, जैसे आपने जहाँ भी transformer देखा होगा, स्थिर एक जगह रखा हुआ रहता है। transformer में कोई भी घूमने वाला भाग नहीं होता है। मतलब जैसे मोटर होता है, जनरेटर हो जाता है, फैन हो गया, ये सब में क्या होता है, कोई ना कोई भाग घूमने वाला होता है, ठीक है। तो उस तरह transformer में कोई भी transformer का भाग घूमने वाला नहीं होता है। सभी उसका जो भी भाग होता है transformer का सब स्थिर होता है। और transformer क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को, मतलब विद्युत ऊर्जा जो होता है उसको एक परिपथ से दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करता है। मतलब एक तरफ से हम विद्युत धारा देते हैं, विद्युत ऊर्जा देते हैं, तो वो दूसरे साइड अपने आप विद्युत ऊर्जा वहाँ उत्पन्न हो जाता है, उसको स्थानांतरित कर देता है transformer, ठीक है। और विद्युत ऊर्जा को एक एक परिपथ से दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करने के साथ साथ क्या करता है कि विद्युत सप्लाई जो होता है उसका वोल्टेज को, जो सप्लाई वोल्टेज होता है उसको बढ़ा देता है या घटा देता है। अब आवश्यकता अनुसार हम लोग उसका प्रयोग करते हैं। जहाँ स्टेप अप करना होता है, मतलब वोल्टेज बढ़ाना होता है, वहाँ पर हम वोल्टेज बढ़ाते हैं। जहाँ पर वोल्टेज को घटाना होता है वहाँ पर हम वोल्टेज को घटाते हैं। तो वो सब कनेक्शन के आधार पर होता है, वाइंडिंग के टर्न के आधार पर होता है, आगे जानेंगे, ठीक है। तो हमें अभी जानना है कि transformer transformer को हिंदी में परिणामित्र कहा जाता है। कह रहा है कि transformer एक ऐसा स्थिर उपकरण है जो विद्युत ऊर्जा को एक परिपथ से दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करने के साथ ही सप्लाई वोल्टेज को बढ़ाता, बढ़ाने का मतलब हो जाता है स्टेप अप, या घटाता, स्टेप डाउन। देखिए वोल्टेज अगर transformer बढ़ा रहा है तो वो स्टेप अप transformer कहलाता है, अगर वोल्टेज को घटा रहा है तो वो स्टेप डाउन कहलाता है, ठीक है। तो सप्लाई वोल्टेज को बढ़ाता या घटाता है, यानी कि स्टेप अप या स्टेप डाउन करता है। दूसरी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, कि transformer केवल ए सी सप्लाई पर कार्य करता है। क्यों? क्योंकि ए सी सप्लाई का जो मतलब गुण होता है वो बदलते रहता है, मतलब उस ए सी सप्लाई में फ्रीक्वेंसी होता है, ठीक है, जिसके बारे में आगे बताएंगे। तो transformer केवल ए सी सप्लाई पर कार्य करता है। transformer जो हमारा होता है वो डी सी सप्लाई पर कार्य नहीं करता है, ठीक है। अब इसके वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, कार्य सिद्धांत क्या होता है। तो transformer जो होता है म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है।